इको मेरा नमस्कार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे देश भर में करोना के केसेस बढ़ रहे है देश के कोने कोने में हर राज्य में ओक्सीजन की डिमांड बढ़ रही है दवाईयों की डिमांड बढ़ रही है Vaccine की demand बढ़ रही है और जगे जगे इनकी कमी महसूस हो रही है पिषले कुछ दिनों से दिल्ली में भी oxygen की काफी ज्यादा अफरा तफरी मची हुई है कभी इस hospital में oxygen की कमी हो गई कभी उस hospital में oxygen की कमी हो गई इस hospital में 2 गंटी की oxygen मच गई मैंने खुद रात रात भर अस्पतालों में ऑक्सीजन का इंतिजाम कराने में गुजारी है कि कहीं किसी अस्पताल में ऑक्सीजन की कमी से कहीं मौत नहीं हो जानी चाहिए किंद्र सरकार हर राज्य को ऑक्सीजन का कोटा तै करती है देश भर में जितनी भी ऑक्सिजन बनती है केंदर सरकार तै करती है कि इस रज्य को इतनी ऑक्सिजन मिलेगी अब दिल्ली को कितनी ऑक्सिजन चाहिए दिल्ली सरकार ने अपना एक estimation लगाया जिसके हिसाब से दिल्ली को रोजाना 700 टन oxygen की जरूरत है केंदर सरकार ने हमारा कोटा कल तक 388 टन तै किया हुआ था ये कोटा कल शाम को बढ़ाके 480 टन कर दिया है केंदर सरकार ने इसके लिए हम केंदर सरकार के बहुत बहुत आभारी हैं हलांकि हमें और भी और भी काफी oxygen चाहिए लेकिन केंदर सरकार ने जितना भी बढ़ाया है उसके लिए हम उनका बहुत बहुत शुक्रियादा करते हैं अब केंदर सरकार ये भी तैक करती है कि जो आपके कोटे की ऑक्सीजन है वो कौन सी कमपनी देगी जैसे दिली में तो ऑक्सीजन बनती नहीं है दिली की सारी ऑक्सीजन दिली के दूसरे रजों से दिली के बाहर के दूसरे रजों से आती है तो केंदर सरकार तैक करती है कि फ तो केंद्र सरकार कंपनियां तै करती है कि किस कंपनी से दिल्ली को अपने कोटे की अक्सिजन आएगी अब दूसरी समस्या यहां पर आ रही है कि ये जो कंपनियां जिन राज्यों में हैं उन में से कुछ राज्यों की सरकारों ने उन कंपनियों से जो दिल्ली के कोटे की अक नहीं देंगे लेकिन मैं केंद्र सरकार का और दिल्ली हाई कोट का शुक्रियादा करना जाता हूं पिछले दो तीन दिन के अंदर उन्होंने हमारी बहुत मदद की है जिसकी वज़े से अब ऑक्सिजन दिल्ली पहुंचने लगी है जो जो दिक्कते आ रही थी हम लगातार प उस्पिटल में वहां का ट्रक एक पडोसी राज्ये से चलना था पर वो चला नहीं जी टीबी ऑक्सिजन में आनी थी ऑक्सिजन तो एक केंद्री मंत्री को हमने फोन किया और उन्होंने तुरंत वहां पे बात करके उस ट्रक को वहां से चुड़वाया हम लगातार संपर्क में हैं एक एक ट्रक को अस्पिताल पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं हम सब लोग 24 घंटे काम कर रहे हैं सो ही नहीं है हाई कोट और केंद्र सरकार से जो मदद हमें मिली है उसके लिए तहे दिल से हम उनका शुक्रियादा करना चाते हैं जो कोटा हमारा बढ़ाया गया है अभी ऑक्सिजन का उसमें उडिसा से काफी ऑक्सिजन आनी है तो बढ़े होए कोटे की ऑक्सिजन को भी दिली पहुंचने में कुछ दिन लग जाएंगे हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर हो सके तो हवाई जाज के जरीए उडिसा के से ऑक्सिजन लाई जा सके जब हमने डिल्यून यह चे दिन रोटाम नहीं करने वाले हम 24 घंटे काम करेंगे इन چह दिनों को हम इस्तेमाल करेंगे डिली के हिल्थ इंफ्रसफेक्ट्चर को और सुदउर करने के लिए मिलए three हम है इस इन चे दिनों में डिली में जो ऑक्सिजन की कमी है उसको ठीक करने के लिए और हम 24 गंटे लगे हुए हैं दिली के health infrastructure को और improve करने के लिए इस lockdown के 6 दिन जो हमें मिले हैं इन 6 दिनों में हम पूरी कोशिश कर रहे हैं एक और बात यह बहुत बड़ी आपदा है इस आपदा में अगर हम सारे लोग हर्याना, पंजाब, तमिनाडू, गुजरात, पश्चि बंगाल इसमें बट गए तो भारत नहीं बचेगा इस वक्त हमें एक दूसरे की मदद करनी है है हमें भारतिय बनना है हमें इनसान बनना है गेश के लोग आज सभी नियूस चैनल पे देख रहे हैं कि दिली में आने वाला ट्रक किसी और राज्जे ने रोक दिया मध्यपर परदेश में जाने वाला ट्रक फलाने राज्य ने रोक दिया ये तो ठीक नहीं है लोग ये नहीं चाहते हैं धेश के लोग आज ये हमें देखना चाहते हैं कि दिली ने किसी दूसरे राज्जे की मदद कैसे करी उत्तर प्रदेश ने किसी राज्य की कैसे मदद की हम एक साथ मिलके आपदा से लड़ना है हमें तब ही भारत बचेगा अभी तो समय ये है कि उत्तर प्रदेश वाला दिल्ली की मदद करें दिल्ली वाला हर्याना की मदद करें हर्याना वाला बिहार की मदद करे बिहार वाला गुजरात की मदद करे हम सारे लोग अगर एक दूसरी की मदद करेंगे तब भी तो भारत बचेगा और अगर इतनी मुश्किल घड़ी में भी हम सारे एक दूसरे से लड़ने लग गए तो अगर भारत राज्यों में बट गया इस समय, तो फिर भारत को कौन बचाएगा, मेरी सारी नागरिकों से अपील है, सारी सरकारों से अपील है, कि आईए, मिलके एक होके लड़के हैं, अगर हम मिलके लड़े, एक मुथ्थी बनेगी, हमारे सारे संसाधन मिलके एक साथ इस्तेमाल होंगे, हमारी ताकत बढ़ेग हमारी शक्ति बढ़ेगी और अगर हम बट गए तो फिर कोई हमें नहीं बचा पाएगा मैं सभी राज्य सरकारों से कहना चाता हूँ कि दिल्ली का मुख्यमंत्री होने के नाते मेरे से जो बन पड़ेगा मेरे हाथ में जो होगा आप मुझसे मांगिये मैं दूँगा पूरे देश की मदद करेंगे अगर दिल्ली में हमारे पास ऑक्सीजन जरूरत से ज़्यादा होगी तो हम दूसरे राज्यों को ऑक्सीजन देंगे अगर हमारे पास किसी दवाई की जादा मात्रा होगी तो वो भी हम दूसरे राज्य के साथ बाटेंगे और जब दिल्ली में करोना कम होगा और किसी दूसरे राज्य में डॉक्टर्ज की जरूरत हुई हम भी बेड़ेंगे हम सभी भारतवासी है हम अपने देशवासियों की मदद करेंगे सभी रज्यों की मदद करेंगे क्योंकि ये बिमारी कोई बॉर्डर देखके नहीं फैलती मैं उमीद करता हूँ कि इसी भावना के साथ हम सभी मिलके एक साथ सारी सरकारें किंद्र सरकार, सारी रज्य सरकारें हम मिल के काम करेंगे एक भारत बन के काम करेंगे करोना को हराने के लिए हमें पूरी दुनिया के सामने दिखा देना है कि विश्व में सबसे जादा कोविड केसे भारत में होने के बावजूद कैसे भारत के लोगों ने यहां की सरकारों ने मिल के कैसे इस आपदा से लड़ाई की कैसे हमने सारा प्रबंदन किया भारत के लोग दुनिया को दिखा देंगे कि कैसे एक साथ मिलके इस खतरनाक बिमारी को हमने हराया जैहन